दोस्तों, name change के मैटर में एक क्वेश्चन हमें काफ़ी बार पूछा गया है कि क्या मैं अपना surname भी चेंज कर सकता हूँ। इससे रिलेटेड एक और भ्रांति भी लोगों के मन में होती है, वो ये है कि कोई व्यक्ति अपने नाम के आगे surname केवल वही यूज कर सकता है जो उसके माता या पिता में से कोई भी पहले से लगाते हों। इसके अलावा अन्य कोई surname यूज नहीं किया जा सकता। लेकिन वास्तविकता क्या है, और अगर आपको कोई ऐसा surname यूज करना हो जो कि आपके माता या पिता में से कोई यूज नहीं कर रहे हो तो आपको क्या करना होगा? इन सारे सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। वीडियो शुरू करने के पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं या फिर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि नए आने वाले लीगल वीडियोज़ की जानकारी आपको मिलती रहे। बिना देरी किए आपको ये बता दूं कि जैसे अपना कोई भी नाम चुनना आपका अधिकार है, वैसे ही आप surname भी अपनी पसंद का यूज कर सकते हो। इसमें किसी प्रकार की कोई रोक नहीं है। बस इसके लिए रिक्वायरमेंट में थोड़ा चेंज हो जाता है। पहली बात तो ये कि अगर आपको surname में भी चेंज करना है तो आपको central gazette में ही पब्लिकेशन करवाना चाहिए। और दूसरी बात ये कि surname में चेंज के लिए भी प्रोसीजर वही होगी जो नाम चेंज के लिए होती है। अंतर केवल ये होगा कि जो एफिडेविट आप तैयार करवाते हो उसको नाम चेंज के मैटर में तो आप नोटरी से भी अटेस्टेड करवा सकते हो, लेकिन अगर आपके surname में कोई चेंज करवाना है और आप कोई ऐसा surname यूज करना चाह रहे हैं जो आपके माता-पिता के नाम के आगे पहले से नहीं लगा है, तो आपको एफिडेविट या अंडरटेकिंग को मजिस्ट्रेट लेवल के अधिकारी से अटेस्टेड करवाना होगा। मजिस्ट्रेट लेवल के अधिकारी से एफिडेविट अटेस्टेड करवाने के लिए आपको मूल एफिडेविट, उसके साथ एक फोटोकॉपी और एप्लीकेशन के साथ मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है। और एप्लीकेशन में आपको ये लिखना होगा कि आप अपना नाम परिवर्तन के लिए गजट पब्लिकेशन करवाना चाहते हैं, जिसके लिए आपको एफिडेविट सत्यापित करवाने की रिक्वायरमेंट है। ऐसे में एप्लीकेशन और एफिडेविट की फोटोकॉपी मजिस्ट्रेट ऑफिस में रिकॉर्ड के रूप में रख ली जाती है और मूल एफिडेविट को सत्यापित यानी अटेस्टेड करके आपको वापस लौटा दिया जाता है, जो आप अपने बाकी डॉक्यूमेंट्स के साथ गजट पब्लिकेशन के लिए भिजवा सकते हो। मजिस्ट्रेट कोई भी हो सकते हैं, जैसे तहसीलदार, एसडीएम या फिर डीएम। दोस्तों, इसमें बाकी की प्रोसेस वही होती है जो कि साधारण name change के लिए होती है। name change की कंप्लीट प्रोसेस पर हमने वीडियो अपने चैनल पर पहले से पोस्ट किया हुआ है, जो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के जरिए देख सकते हो। तो आपको ये भ्रांति रखने की ज़रूरत नहीं है कि अगर कोई Surname आपके माता या पिता ने यूज़ ना किया हो तो आप भी यूज़ नहीं कर सकते, बल्कि जैसे आप अपना नाम अपनी पसंद का चुन सकते हो, उसी तरह आप अपना Surname भी अपनी पसंद का रख सकते हो। इसमें कानूनन कोई रोक नहीं है। इसके अलावा भी आपके नाम चेंज को लेकर कोई सवाल हो या फिर आप अपने किसी लीगल मैटर पर राय लेने के लिए मुझसे बात करना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबरों पर कांटेक्ट करके कॉल बुक भी करवा सकते हैं। ऐसी ही यूज़फुल लीगल जानकारियों के लिए आप हमें Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, जल्दी ही मिलते हैं अगले वीडियो में।